नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों हम बात करने जा रहे हैं रेलवे प्रीवियस ईयर के मैथ के क्वेश्चन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जो आपके रेलवे एग्जाम पहले हुई थी पिछले वर्ष जितने भी, उसमें मैथ के क्वेश्चन पूछे गए थे, उन मैथ के क्वेश्चनों को मैं यहाँ लेके आपको आया हूँ और समझा देता हूँ कि मैथ के क्वेश्चन को आप शॉर्ट ट्रिक से जल्दी से जल्दी रेलवे एग्जाम में कैसे सॉल्व करेंगे। और इन सारे क्वेश्चनों की मैं चर्चा कर लेता हूँ। सारे क्वेश्चन रेलवे एग्जाम में पूछे गए हैं, तो इसलिए सारे क्वेश्चन को आप ध्यान से देखेंगे दोस्तों। और दोस्तों देखिए, पहला क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो रेलवे एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन आप देख लीजिए, चार सदस्यों के हमारे परिवार की औसत उम्र 35 है, मेरी उम्र हटाने पर औसत उम्र 40 हो जाती है, मेरी उम्र बताएं। ठीक है दोस्तों, ये औसत से आपका क्वेश्चन है, रेलवे ग्रुप डी एग्जाम 2013 में पूछा गया है। ठीक है, तो इसे देख लीजिए दोस्तों, मैं इसको सॉल्व करने का आसान तरीका बता देता हूँ। देख लीजिए एक बार क्वेश्चन और, चार सदस्यों के हमारे परिवार में औसत उम्र 35 है, यानी कि जब चार लोग हैं तो 35 वर्ष है। देखिए यहाँ मैं आपको सॉल्व करने का तरीका बता रहा हूँ, देखिए बेहद ही आसान तरीका, ऐसे लगाएंगे। जब चार लोग हैं तो औसत उम्र कितनी है, 35 है, तो 35 है तो औसत उम्र जब 35 है तो चार लोगों की टोटल उम्र कितनी होगी, तो 35 चौको आप कर लेंगे तो 140 हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, कितनी हो जाएगी, 140 वर्ष हो जाएगी। ठीक है, तो अगर जो टोटल युग देखा जाए तो ठीक है। अब फिर क्या कह रहा है क्वेश्चन, मेरी उम्र हटाने पर औसत उम्र 40 हो जाती है, तो मेरी उम्र हटा दिया जाएगा तो कितने लोग हो जाएंगे, तब तीन लोग हो जाएंगे, तब तीन लोग हो जाएंगे। यहाँ देख लीजिए, तब कितनी हो जाती है, तो औसत उम्र 40 हो जाती है। ठीक है, तो मेरी उम्र पूछ रहा है, तो अगर जो इन तीन लोगों की टोटल देखी जाए तो कितनी हो जाएगी, तो चार तिहाई बारह, यानी कि 120 वर्ष हो जाएगी। कितनी हो जाएगी दोस्तों, 120 वर्ष हो जाएगी। किसकी उम्र यहाँ से हटी है, मेरी उम्र हटी है। ठीक है, तो यहाँ पूछ रहा है मेरी उम्र बताएं। ठीक है, तो मेरी उम्र कितनी हो जाएगी, पहले 104 लोगों की थी तो 140 था, तीन लोगों था तो 120 था, यहाँ से मेरी उम्र ही तो हटा है, तो मेरी उम्र हटा है तो कितना हटा है, तो 140 में से 120 घटा देंगे दोस्तों तो ये 20 वर्ष हो जाएगी। ये जो 20 वर्ष होगी ये क्या होगी, मेरी उम्र हो जाएगी। ऑप्शन नंबर दोस्तों सी, ये वाला सही हो जाएगा। आप ऐसे लगाएंगे, बेसिक से लगा लेंगे। ठीक है दोस्तों, इस पे आपको मैं बेसिक से सारे क्वेश्चन को बताऊंगा सॉल्व करने के लिए। दोस्तों क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए और चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। दूसरा दूसरा क्वेश्चन दोस्तों देख लीजिए, एक क्रिकेट मैच में रोहित ने तेरह चौकों और तीन छक्कों की मदद से एक शतक लगाया। शतक मतलब दोस्तों यहाँ शतक का मतलब होगा सौ रन। ठीक है, लगाया कि विकेटों के बीच दौड़ते हुए उसने कितने प्रतिशत रन बनाए, कितने प्रतिशत विकेटों के बीच यानी कि दौड़ के रन लिया। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों मैं बता दूं आपको, देख लीजिए क्वेश्चन, इसे आसान तरीका बता रहा हूँ सॉल्व करने का। एक क्रिकेट मैच में रोहित ने तेरह चौके, तो चौके में कितने रन होते हैं, चार रन होते हैं, कितने लगाए, तेरह गुणे चार कर लेंगे। ठीक है, तो कितने रन बना लिए चौकों से, चौकों से 52 यानी बावन रन बना लिए। ठीक है, उसके बाद लिख रहा है तीन छक्कों की मदद से एक शतक लगाया, तीन चौकों, तेरह चौकों और तीन छक्कों, तो छक्कों में कितने रन होते हैं, छह, यानी कि तीन छक्का लगाया, तीन गुणे छह, छह त्रिका अठारह, यानी कि छक्के से कितने रन बना लिए, अठारह। और टोटल रन कितने बनाए थे, शतक, यानी कि सौ रन बनाया था, ठीक है। तो सौ रन बनाया था, तो इसमें दौड़ के कितना रन बनाया, ठीक है। और चौको छक्कों की मदद से टोटल कितना रन बना लिया, यहाँ पे जोड़ लेंगे, आठ दो दस का जीरो पांच छह एक सात, यानी कि सत्तर रन तो ये चौका और छक्के मिलके बना लिए, ठीक है। तो दौड़ के कितना रन बनाया, टोटल शतक लगाया था, तो दौड़ के यहाँ देख लेंगे, सौ में से सत्तर जाएगा तो कितना हो जाएगा आपका, तीस रन हो जाएगा, तीस रन हो जाएगा ना। तो वही चीज पूछ रहा है कि दौड़ के कितने रन बनाए, तो दौड़ते हुए कितने प्रतिशत रन बनाए, प्रतिशत में पूछ रहा है, टोटल सौ है तो तीस रन बनाए, यानी कि तीस बटा सौ गुणे सौ, ऐसे भी कर सकते थे, यानी कि बराबर तीस प्रतिशत, यानी कि दौड़ के जो रन बनाया दोस्तों ना वो आपका तीस प्रतिशत हो गया, ठीक है। यही आपका आंसर हो गया। बेसिक से ऐसे ही आप इसे सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी ये जो है सही हो जाएगा, तीस प्रतिशत रन इसने दौड़ के लगाए। इसे आप ओरल भी कर सकते हैं, ये समझाने के लिए मैं आपको लिख दिया हूं। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए मैथ का ही। तीसरा क्वेश्चन दोस्तों देख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रेलवे ग्रुप डी एग्जाम में ये भी पूछा गया है, ठीक है दोस्तों। यहाँ आप देख लीजिए, यदि एक संख्या के तीन बटा पांच के साठ परसेंट का मान छत्तीस है तो संख्या है। ये भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान तरीके से इसे लगा भी सकते हैं। इसे बेसिक से मैं आपको बता देता हूं, देख लीजिए, एक संख्या का तीन बटा पांच साठ परसेंट है, तो संख्या मान लेंगे दोस्तों, यहाँ पे लिख लेंगे संख्या, ठीक है, यहाँ संख्या मान लेंगे, वो माना संख्या x है, ठीक है, तो x की ही मुझे वैल्यू निकालनी है, ठीक है, तो x की वैल्यू निकालना है तो संख्या के तीन बटा पांच, यानी कि देखिए यहाँ पे हम संख्या मान लिए तो x का तीन बटा पांच का मतलब दोस्तों होता है ना संख्या के मतलब गुणा तीन बटा पांच के साठ परसेंट, साठ परसेंट को लिख लेंगे साठ, अब प्रतिशत का जो भाई सिंबल लगा है तो इसको लिख लेंगे बटा सौ, जब प्रतिशत जहां रहता है तो उसका हर होता है सौ। साठ परसेंट का मान कितना है दोस्तों, छत्तीस है, ठीक है, छत्तीस है तो संख्या पूछ रहा है, संख्या मतलब एक्स की वैल्यू, ठीक है, तो यहाँ पे हम ऐसे कटा लेंगे, ठीक है, बीस तिहाई साठ, बीस पच्चे सौ, फिर उसके बाद हम लिख लेंगे एक्स गुणे तीन तिरिका नौ कर लेंगे, और फिर पांच पच्चे पच्चीस कर लेंगे, ठीक है, नौ बट्टा पच्चीस बराबर यहाँ पे गुणे हैं दोस्तों एक्स गुणे, ठीक है, नौ बट्टा पच्चीस गुणे यहाँ पे नौ बट्टा पच्चीस बराबर ये आपका छत्तीस हो जाएगा, ठीक है। तो x की वैल्यू हमें निकालनी है, तो x की वैल्यू निकालनी है तो हम ऐसे लिख लेंगे x बराबर, ठीक है, यहाँ पे बगल वाला ये आपका बराबर वाला है छत्तीस, ठीक है, छत्तीस। अब इसको गुणे में है तो बराबर की इधर जाता है तो भागे में हो जाता है। अब भागे में करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको इजिली पलट लेंगे, तो गुणे यहाँ पे पच्चीस बटा नौ कर लेंगे, बस आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, पच्चीस यहाँ पे, यहाँ पे सॉरी सॉरी देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे पच्चीस बटा नौ, आपका जब 25 बट्टा नौ हो गया, यहाँ पे दोस्तों 36 है, ठीक है, यहाँ 35 नहीं, सॉरी यहाँ गलत हो गया, 36 है, ठीक है, यहाँ पे जो 36 है उसको यहाँ लिख लेंगे, फिर इसको हम कटा लेंगे, नौ चौको छत्तीस, ठीक है, अब 25 गुणे चार कर लेंगे, 25 चौको सौ हो जाएगा, तो फिर हम क्या लिख लेंगे यहाँ पे, एक्स बराबर 25 चौको सौ, क्या लिख लेंगे, 25 चौको आपका सौ, यही आपका दोस्तों आंसर हो जाएगा। बेहद ही आसान तरीके से करेंगे, कुछ नहीं करना है, बस ऐसे करना है, एक्स गुणे तीन बटा पांच, एक्स मान लिए हैं, एक्स की वैल्यू निकालनी है, फिर उसके बाद साठ परसेंट क्या है, साठ बटा सौ बराबर छत्तीस, बस आप यहीं पे कटा के चाहते तो सौ आंसर ला देते। मैं आपको समझाने के लिए इतना लिख दिया हूँ। ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सौ, तो सौ आपका ऑप्शन नंबर बी, ये वाला आपका सही हो जाएगा। ये भी आपके रेलवे एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन दोस्तों देख लीजिए, ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे भी आसानी से बता देता हूँ आसान तरीका सॉल्व करने का। एक बेईमान ग्वाला क्रय मूल्य पर दूध बेचने का दिखावा करता है, परंतु वह उसमें पानी मिलाता है और इस प्रकार उसे 25% का लाभ, ठीक है दोस्तों यहाँ देख लेंगे, 25% का लाभ लाभ होता है। मिश्रण में पानी का प्रतिशत, ठीक है, क्या पूछ रहा है, पानी का प्रतिशत है, ठीक है। तो देखिए इसे सॉल्व करने का तरीका बता देता हूं, कितने परसेंट का लाभ होता है। माना मिश्रण 100 लीटर था, ठीक है, तो कितना इसमें मिला देगा कि 25 परसेंट का फायदा हो जाए, तो इसमें और इसमें अगर जो प्लस 25 लीटर ऐड कर देगा, पानी मिला देगा, तो कितना हो जाएगा, ये 125 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 125। तब इसे 25% का लाभ हो जाएगा, 25% का लाभ हो जाएगा, ठीक है। तो यही चीज पूछ रहा है इसमें पानी का प्रतिशत, तो इसमें अगर जो माने तो पानी का प्रतिशत पूछ रहा है, अगर जो सिर्फ पूछता पानी कितना मिला है तो 25 लीटर मिला है, पानी पूछता तो सिर्फ 25 लीटर, लेकिन यहाँ पूछ रहा है पानी का प्रतिशत। जब पानी का प्रतिशत पूछ रहा है तो ऐसे लिखा लेंगे पानी प्रतिशत बराबर, ठीक है, तो कितना मिलाया टोटल 25 लीटर मिलाया, कितने में मिलाया, 100 लीटर में मिलाया, बटा 100, ठीक है, यहाँ पे कर लेंगे बटा 100, ठीक है, फिर यहाँ पे हम कर लेंगे 25, देखिए पानी का प्रतिशत पूछ रहा है, पानी का प्रतिशत, तो टोटल बटा सौ नहीं होगा, यहाँ गलत हो रहा है दोस्तों, टोटल कितना हो जाएगा 25 लीटर हो गया। अब पानी का प्रतिशत कितना है, कितने में, 125 में, ठीक है, यहाँ पे कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा 125 लीटर। टोटल मिश्रण कितना हो रहा है, ठीक है, 25% मिलाया आपका पानी, ठीक है, और कितने में मिला दिया, टोटल मिश्रण कितना हो गया 125, 25 बटा 125 और गुणे 100, पानी का प्रतिशत पूछ रहा है तो गुणे 100, तो इसे कर लेंगे 25 पच्चे 125 और 5 इसे कटा लेंगे 20, यानी कि पानी का जो प्रतिशत हो जाएगा दोस्तों 20% हो जाएगा, ठीक है। इसे बेहद ही आसान तरीके से समझेंगे। यहाँ पे एक बार और आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों टोटल आपका मान लेंगे 100 लीटर था तो उसमें कितना पानी मिला दिया 25, तभी तो एक सौ तब 125 हो गया, 25% का उसमें फायदा हो रहा है, ठीक है।
तो यहाँ पे देखेंगे पानी का प्रतिशत, पानी उसमें कितना है, टोटल मिश्रण कितना हो जाएगी 25 हो जाएगा, मतलब पानी कितना मिलाया है 25 लीटर, टोटल मिश्रण कितना हो जाएगा 125 गुणे 100, यानी कि 25 25 125, 5 से कटा लेंगे 20, यानी कि 20 परसेंट, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ऐसे दोस्तों रेलवे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है दोस्तों, और भी दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और रेलवे एग्जाम के लिए दोस्तों मैं सारे चैप्टर वाइज आपको क्वेश्चन बताऊंगा। और दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि रेलवे एग्जाम से जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे उसके लिए मैं शॉर्ट ट्रिक समझाऊंगा जो आपको एग्जाम की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण होंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।